केंद्रीय विद्यालय संगठन KVS के द्वारा जो एग्ज़ाम कराया गया वहाँ पर पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी के बारे में बात की जाए तो अभी भी कट ऑफ मार्क्स को लेकर के संशय स्टूडेंट्स के बीच में बना हुआ है। उन्हीं के बारे में इसी चीज़ को लेकर के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे। लास्ट तक रहिएगा तो सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आएगा। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का MAHESH ACADEMY यूट्यूब चैनल पर। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें। Telegram Channel भी इसी नाम से, उससे भी आप ज़रूर जुड़िएगा। यहाँ पे मार्क्स को लेकर के संशय अभी बिल्कुल से होना नहीं चाहिए। रिटन एग्जाम खत्म हुए आपका एक महीना हो गया है। ऐसे में जो आपकी आपकी जो चीज़ अभी आपके साथ में होनी चाहिए वो होना चाहिए डेमो और इंटरव्यू की बहुत अच्छे से तैयारी। 40 से ज़्यादा वीडियोस आपके KVS DEMO INTERVIEW वाली प्लेलिस्ट में ऑलरेडी पड़े हुए हैं, वहाँ से आपको अपनी तैयारी पूरी तरीके से शुरू कर देनी चाहिए। फाइनल आंसर की इस समय जो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये एलडीसी, ये आपका डिपार्टमेंटल एग्जाम का जो फाइनल आंसर की है वो है। इसके पहले असिस्टेंट कमिश्नर की बात की जाए जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट वाला था, 27 मार्च को रिजल्ट आया, 10 अप्रैल से उनका इंटरव्यू शुरू हो रहा है। मतलब 12 से 14 दिन ही आपका दिया गया जब हम इंटरव्यू और रिजल्ट के बीच के समय को लेकर के बात करें। और यहाँ पर ये चीज़ बहुत अच्छे से याद रखिए कि 120 एंड एबव जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ, अकॉर्डिंगली आप अपने मार्क्स को यहाँ पर कम कर सकते हैं। 120 प्लस अगर आपके आ रहे हैं तो आप पूरे पूरे आप ग्रीन जोन में कहीं ना कहीं आपको अपने आप को लेकर के चल सकते हो। मतलब आप इंटरव्यू की पूरी तरीके से तैयारी में जुट जाइए। 112 115 मार्क्स का इसलिए भी मैंने वो भी बताया है, इसलिए बताया है क्योंकि जब आपके आंसर की को लेकर के बात करते हैं तो गलतियाँ बहुत सारी हैं, तो मार्क्स बढ़ने की पूरी संभावना है। आपके पाँच पाँच सात सात आठ आठ मार्क्स सीधे सीधे आपके बढ़ सकते हैं, तो ऐसे में उनको भी तैयारी करनी चाहिए। कुछ भी अगर आप तैयार करते हैं, सीखते हैं, अधिगम करते हैं तो वो कहीं भी बेकार नहीं जाएगा। तो पढ़ाई सभी लोग शुरू करें। कट ऑफ को लेकर के भी यहाँ पर एक मैंने एक रफ जो चीज़ है वो मैंने बता दिया है। आप अगर लेकर के चलते हैं जो प्रीवियस कट ऑफ 66% रहा है तो उसके हिसाब से आप देखिएगा आपको अपनी चीज़ें जो है वो निकल करके आ जाएंगी। 180 का आप 66% निकाल सकते हैं। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों सहपाठियों के साथ में भी। एक और वीडियो में हम आपसे बहुत जल्दी मिलेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का।